Hello friends, welcome to my YouTube channel. अगर आपके भी नोज़ पे या फिर चिन पे बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड वाइट हेड्स हो जाते हैं जो कि बिल्कुल भी ना अच्छे नहीं लगते हैं, वो अलग से ही दिखाई देते हैं, तो मुझे ना नोज़ पे Blackheads हो जाते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से हम घर पे ही बिल्कुल easily black head white heads को रिमूव कर सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ में हिप हॉप चारकोल स्ट्रिप्स जो आती है इसका रिव्यू आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। पैकेजिंग इसकी कुछ इस तरीके की रहती है, आप देख सकते हो सिंपल से इसकी पैकेजिंग होती है एंड इसकी जो प्राइस है वो रहती है नाइन्टी नाइन रुपीज़ एंड इसमें आपको थ्री स्ट्रिप्स मिलती है। पीछे पूरे इंस्ट्रक्शंस दिए हुए होते हैं कि आपको इसे कैसे यूज़ करना होता है एंड अभी मैं आगे आपको बताऊंगी कि हमें इसे कैसे यूज़ करना होता है। पूरा डेमो मैं आपके साथ में इसका शेयर करूंगी एंड रिजल्ट भी बताऊंगी कि क्या ये सच में वर्क करती है, क्या सच में हमारे सारे ही ब्लैक एंड वाइट हेड्स निकल जाते हैं। तो एक पैकेट के अंदर हमें इस तरह से तीन पैकेट मिलते हैं, तीनों ही पैकेट के अंदर आपको एक एक स्ट्रिप मिल जाती है। तो ये वन टाइम यूज़ ही होती है, इसे आप फिर से यूज़ नहीं कर सकते हो। ये अप्रॉक्स थर्टी रुपीज़ की आपको एक स्ट्रिप मिलती है। तो अब मैं आपको पास से एक बार मेरे नोज़ पे जो थोड़े बहुत Blackheads है ना वो मैं आपको दिखा देती हूँ। इतना ज़्यादा क्लियरली नहीं दिख पा रहा है बट आप फिर भी देख सकते हो कि मुझे थोड़े थोड़े से Blackheads हो रखे हैं। तो अब हमें इसे यूज़ कैसे करना होता है, ये ड्राई स्किन पर वर्क नहीं करता है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जहाँ से भी आपको Blackheads निकालने हैं उस एरिया को आपको हॉट वाटर से एक बार गीला कर देना है ताकि जो आपके Blackheads है ना वो सॉफ्ट हो जाए एंड ईजिली निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने कॉटन का यूज़ किया है, कॉटन को गर्म पानी में डिप करके अपने नोज़ पे लगा दिया एंड थोड़ी सी पाँच मिनट के लिए मैंने इसे लगा के रखा ताकि जो भी ब्लैक हेड वाइट हेड्स है वो सॉफ्ट हो जाए एंड ईजिली निकल जाए। अब यहाँ पे मैंने स्ट्रिप्स को निकाल दिया है एंड अब आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके की हमें स्ट्रिप मिलती है। प्लास्टिक के ऊपर ये स्टिक रहती है तो इस तरह से हमें इसे हटाना होता है एंड ये जो वाइट वाला एरिया होता है ना ये बाहर की तरफ रहता है एंड ये जो ब्लैक वाला है ये हम नोज़ पे स्टिक करते हैं। तो आपका जो एरिया जहाँ पे भी आप ये स्ट्रिप लगा रहे हो ना वो ड्राई नहीं होना चाहिए, वेट होना चाहिए। तो अच्छे से इसे लगा के अब मैं अपने फिंगर से प्रेस कर दूंगी ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए एंड जो Blackheads है ना वो बहुत ही अच्छे से निकल जाए। इस तरह से इसे अच्छे से लगा देना है एंड उसके बाद में यहाँ पे आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स का वेट करना है ताकि ये स्ट्रिप जो है ना वो अच्छे से चिपक जाए। जब ये अच्छे से चिपक जाएगी ना तो आपको फील होने लग जाएगा कि ये स्किन पे एकदम स्टिक हो गई है। तो उसके बाद में आपको इसे रिमूव करना है। तो यहाँ पे टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के बाद में मैं आपको बताती हूँ कि हमें इसे कैसे निकालना है एंड क्या इसका रिजल्ट रहता है। फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं और अब मैं यहाँ पे स्ट्रिप को निकालने वाली हूँ। स्ट्रिप जो है ना वो बहुत ही अच्छे से मेरी स्किन के स्टिक हो चुकी है एंड यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे पानी नहीं लगा था तो आप देख सकते हो कि स्ट्रिप जो है वो बिल्कुल भी नहीं चिपकी थी एंड यहाँ पे पानी अच्छे से लगा हुआ था तो स्ट्रिप जो है वो बहुत ही अच्छे से स्टिक हो गई थी। तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप जब भी इसे यूज़ करो तो आपकी स्किन जो है वो ड्राई नहीं होनी चाहिए। और अब मैं इसे निकालने वाली हूँ तो आपको स्किन को थोड़ा सा स्ट्रेच करना है साइड से और आपको धीरे धीरे इसे निकालते जाना है। अभी तक तो मुझे बिल्कुल भी पेन नहीं हो रहा है और बहुत ही अच्छे से ये स्ट्रिप जो है वो निकल रही है, बट यहाँ साइड में मुझे बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था। हो सकता है हेयर्स है यहाँ पे इस वजह से हो रहा था या फिर पता नहीं, बट यहाँ पे मुझे थोड़ा सा पेन हुआ था।
एंड अब मैं स्ट्रिप को देख रही हूँ कि कहाँ मेरे ब्लैक एंड वाइट हेड्स निकले हैं, थोड़ा सा मुझे दिख जाए। मैं बहुत अच्छे से देखने की ट्राई कर रही हूँ बट कुछ पता नहीं चल पा रहा है। तो मैंने अच्छे से मिरर के पास में लेके और चेक किया तो मतलब कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि मेरे ब्लैक एंड वाइट हेड्स कहाँ से निकले हैं, क्योंकि मुझे ऐसे कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखा। अब ये इसलिए भी हो सकता है कि मेरे जो Blackheads है वो बहुत ज़्यादा नहीं थे तो इस वजह से वो नहीं निकले और स्ट्रिप जो है वो ये रही, तो मुझे बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखाई दिया था। तो मैं आपको ना पास से भी दिखाती हूँ कि मुझे आ, कैसा इसका रिज़ल्ट मिला था। तो ये ओके ओके प्रोडक्ट लगा, मेरी स्किन पे इसने कुछ खास वर्क नहीं किया। पास से मैं आपको दिखाती हूँ तो स्किन पे जितनी भी डर्ट थी वो निकल गई थी। नोज़ का जो एरिया था ना वो एकदम सॉफ्ट हो गया था, बिल्कुल सॉफ्ट लग रहा था टच करने पे, बट ये बहुत ज़्यादा ब्लैक एंड वाइट हेड्स तो मेरे नहीं निकले थे। एंड या बस कुछ बहुत ज़्यादा डिफरेंस मुझे नहीं मिला। तो ओके ओके प्रोडक्ट है, आप भी ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, हो सकता है आपके लिए ये यूज़फुल रहे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और भी इसी तरह के helpful videos and product reviews देखने के लिए।